तो राद भर मिसाइले बरस्ती रहे राद भर ऐसा मंजर रहा जिसमें कई स्कूल ध्वस्त हो गए कई ऐसी बिल्डिंग ध्वस्त हो गए हम बात कर रहे हैं मिडलिस्ट की जो वहाँ पर अश्रांती फैली हुई है और इरान और इसराइल के बीच में कभी भी कोई बड़ा य युद्ध का रूप लेने जा रहे हैं कितने ऐसे देश हैं जो कि अब दो खेमों में बढ़ गाए हैं इसी पर बात्चित करने के लिए मेरे साथ मेरे सयोगी मयंक जोड़ गाए हैं मयंक कहा ये जा रहा है कि अभी तो छोटे-छोटे हमले हो रहे हैं लेकिन अगस्त के अभी इस चुछी मेरे की तरफ से हमले हो रहे हैं अभी पर रात है पोरी रात वर के मिजय से हमले हो रहे हैं में जो हैं इस राइल के साव.. इस्राइल के एर फोर्स के बेस, इस्राइल के जो डिफेंस इंस्टॉलेशन्स हैं उस पर ये रॉकेट से हमले होते रहे और खासकर गौर करने वाली बात नीलू ये कि ये बहुत कम समय में जो हिजबुला का पैटरन है अटेक का ये बहुत कम समय में एक साथ खूब सारे इस्राइल आट करती इस्राइल पर देता तैटरॉब 2 उकसे कि विएर रहा ज़ा मुझे इस्टारिशन पर जेन पर इए प्लिफेशन थियो रूकेट से रहा डी बात करने इस्स्नाएलों तो एक साथ खूब सारी एक सारQuéित अ're प्र फायर कर देंसी कि ये बटक गए और बॉपर ब्लास्ट कर एल लिए बटग गई अच्छा एज भूर बलास्ट कर गई तो अब बेसिकलेगी एज रहा है यहे रहा है लिए जो एक बड़ाइगाई भाट कर एक पुरे वॉरा में पोरा वुरे इस सिर्टाडीजी बना लिए गई है, तए है यही किय इस्राइल की कंपनिया निशाने पे हैं, जैसे फूड कंपनिया हो गई, पावर प्लांट्स हो गई, पुलिस चौकिया हो गई, आर्मी के इस्टॉलेशन से हो गई इस्राइल की रीड के हटी तोड़ने की कोशिश शुरुआती दॉर्पर इस्राइल को करीब 10 लाख करोड का नुकसान पहुचाना है युद्ध शुरू होने के पहले, ये हिजबुल्ला और इरान की प्लानिंग है, कि आप फुल फेजट वार शुरू करें, उसके पहले ही आप इस्राइल की कमर तोड़ दें, आर्थिक रूप से उसे कमजोर करें, स प्लानिक रूप से उसे कमजोर करें, उनकी हतियारों को तबाह कर दें, और जब इस्राइल कमजोर पढ़ने लगे, पतलब जब वो थोड़ा सा डिफेंसिव मोड में हो तब फिर एरान जो हो उसके उपर हमला करेंगा, फुल पोर्स के साथ, तो ये अब तक का प्लान जो ह वो समझ में आ रहा है, और सिर्फ यही नहीं कि हिजबुला जिस तरह से पहले हमला करेंगा इसराइल को पर उसके बाद इरान के बारी आएगी, लेकिन यहां सिर्फ इन दोनों की बात नहीं हो रही है, हमास एक और उसके अलावा कह रहे हैं कि जो फिलिपिन्स है, या फिर stun़ है, या फिरिया है, यमन है, यह सब मिलकर कह रहे हैं कि इरान का साथ दे रहे हैं, और यह सब इस हमले में शामिल होंगे, मयंकि, बड़ी बात है कि अगर यतने सारे देश एक साथ मिलते हैं इरान के साथ और कई ऐससे संगटफ जाये, इस्जबला की बात करी जाये अगर ये सारे मिल गए तो एक छोटा सा इसराइल का इन हमलों को बरदाश्ट कर पाएगा देखे अभी जो है इसराइल जो है वो भी इसको कैसे काउंटर करना है इसके स्ट्राइजी बनाने में जोटा हुआ है अमेरिका जो है वो इसराइल के साथ कड़ा हुआ है NATO की forces जो है वो इसरेइल के साथ है तो इस प्रकार से अगर आप देखें तो अगर हथियारों की बात की जाएं, मिजाइल की बात की जाएं, एंटी मिजाइल सिस्टम की बात की जाएं तो इस लिहाज से इसरेइल भारी पड़ता है, लेकिन जब बास होती है फोर्सेस की ग्राउंड फोर्सेस की तो उसमें इरान और जो मुस्लिम इसलामिक कंट्रीज हैं वहारी पड़ती है अब ही जो है इस्माइल हनिया की हत्या के बाद से इरान बुरी तरह से बुखलाया हुआ है और अब जो है एक बात निकल के और यह सा जो रक्षा मंत्री है योव गेलंट विदेश मंत्री है कार्ड्स और इनकी जो मुसाद है मुसाद और आईडीएफ के जो चीफ है हलेवी यह चार-पांस लोग जो है यह भी हिजब ला के निशाने पर है तो अब यह कहा जा रहा है कि हो सकता है कि वार फुल स्रेजिट वा कर रहा है तो इसराइल भी इसमें पीछे नहीं है इसराइल के किस तरह की तैयारी है वो भी हम आपको बता दे जो इसराइल की सेना है उन्होंने भी लगातार पीछे कई हफ्तों से लगातार मिसाइल अटेक किये हैं जिसमें कई जो लेबनान की जो कई शहर के कई बिल्डि को टार्गेट करें जिसमें लेबनान की कई ठिकाने हैं या फिर एरान की कई ऐसे ठिकाने हैं और पीछे हमने देखा मयंग की रक्षा मंत्री हो या फिर खुद नितम्या हो हो या फिर सेना प्रमुक हो वो हर उन ठिकानों पर इसराइल के गए हैं सैनिकों से बाच्चित की है उन्होंने कहा है कि देखे हम शांती चाहते हैं लेकिन जब आकर्मन होगा तो हम उससे पीछे भी नहीं रहेंगे यानि इसराइल भी अपने तरीके से पूरी तरह से तैयारी कर रहा है और अब वो अपने सारे सेनिकों से कह चुका है कि आगर वाले हम स्थाइला के पुकता देखे छाएंगा है तरह से टमान फड़िए पीडिणा उत्स घुर्हों कि पना बढ़ेगे इने लिए भीग पूरान awfullyAfल जातार। इसरेया, इरान, इराक, इन सब के गिरे होने के बाद भी इसरेयल इन पर भारी पड़ता है उसकी बड़ी वज़ा यह है कि इसकी नीती बहुत अकरामक है और उसके पास हतियार बहुत ही आधुनिक है क्योंकि अमेरिका इसके सपोर्ट में कड़ा हुआ हुआ है अगर कोई ब भाजू कमें इसरेयल उसकी नीत, सब्ड़े के इसरेयल, कि जल झल ढ़ा सब्सकी में जानाज दीना होने पास में मुंसाद का का मुंसाद का चाहां ऑचिछा का कि प्रूण है, हम यह दिए हमास्ने ठुप बड़ल्ण हुआ हूम को बता सब जप नई कर आख कर दार दिया ह और वो बच्चते इसलिए रहे क्योंकि उनकी लोकेशन मुसाथ पता नहीं लगा पारा था बस यही वज़ा है कि जिसकी वज़ा से इहाया सिन्वर पर पिछले कुछ समय में असासिनेशन अटेम्ट नहीं हुआ तो अब देखें आप इस मेडिली इस वार में एक बड़ा यह वार है वार शुरू हो उसके पहले हिजबुलाइ इसराईल पर हमला करेगा इसराईल को कम्जोर करने की प्लानी है चाहे उसकी फूड कंपनिया हो जहां जो उसका फूड इंस्टॉलेशन है उसके पास जो खाने का समान है उसको खतम खिया जाए पेरोकेमिकल्स जो कर लिया गया है कि कैसे पहले Hezbollah टैक करके कुछ दिनों में इसराइल की कमर तोड़ने की कोशिश करेगा और उसके बाद जब इन ऐसा लगता है कि अब वक्त आ गया है तो फिर एरान हो सकता है अपने सहीयोगी देशों के साथ मिलके एक बड़ा वार हो जाए लेकिन इसी ब तमाम बातों से यही निकल कर सामने आता है कि इस वक्त पूरा मिडिलेस बारूत के धेर पर बैठा है कभी भी इस पर विस्पोर्ट हो सकता है और सभी को इसी का इंतजार है कि वो दिन कब आएगा कोशिश यही की जा रहे है कि इस युद्ध को इस टिंशन को यही रोका ज लेकिन छोटे-छोटे हमलों से यही नहीं लगता कि यह किसी बड़े युद्ध में तब्दील ना होगा तो इस पर इंतजार रहेगा इस पर खबरे भी लगातार हम आपको बताते रहेंगे तमाम अपडेट्स के लिए आप मारे साथ जुड़े रहे हैं